Hello everyone, welcome to Bhailog digital. मेरा नाम है तलहा और आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप इस तरह का सर्कल line text effect कैसे बना सकते हो Illustrator में। तो इसको हम डिलीट कर देंगे ताकि हम इसको शुरू से बना सकें। अच्छा, तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि यहाँ पर जाना है और एलिप्स टूल सेलेक्ट कर लेना है। मैं इसकी जो स्ट्रोक का कलर है वो रख दूँगा वाइट ताकि मुझे ब्लैक के ऊपर नज़र आए, और मैं मिड में एक छोटा सा सर्कल बनाऊँगा। शिफ्ट और ऑल्ट दबा के रखूँगा ताकि बिल्कुल मिडल से और प्रोपोर्शन में सर्कल बने। तो एक छोटा सा सर्कल हो गया, ठीक है। इसकी स्ट्रोक जो है हम कम कर लेते हैं फ़िलहाल जस्ट टू पॉइंट्स, और इसको डुप्लीकेट करेंगे। डुप्लीकेट करने का क्या तरीका है कि पहले आप कंट्रोल सी दबाएंगे तो कॉपी हो गया, और कंट्रोल शिफ्ट वी दबाएंगे तो ये उसी एरिया में दोबारा पेस्ट हो गया है। तो इसको अब हम बड़ा कर सकते हैं। अगेन हम शिफ्ट और ऑल्ट दबा के रखेंगे ताकि बिल्कुल सेंटर से प्रोपोर्शन में बड़ा हो। अब हम इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे और आपको समझ आ गया होगा, हम इसके ऊपर ब्लेंड बनाएंगे। ऑब्जेक्ट ब्लेंड मेक, तो इसके ऊपर ब्लेंड बन गया है। क्योंकि हमारे ब्लेंड के अंदर एक ही सर्कल था तो उसने सिर्फ एक शो किया है। हम दोबारा ब्लेंड में जाएंगे, ऑब्जेक्ट ब्लेंड और ब्लेंड ऑप्शंस, और यहाँ पर हम इसके जो स्टेप्स हैं वो कर देंगे फोर्टी, नहीं बल्कि फिफ्टी कर देंगे, ठीक है। और इसको हम ओके कर देंगे। तो क्या हुआ कि हमारी जो दो लाइंस हैं उनके दरमियान फिफ्टी और लाइंस आ गई हैं, ठीक हो गया। इसको साइड पे कर लेते हैं और इसको एक्सपेंड कर लेंगे। एक्सपेंड करने का क्या तरीका है, टॉप पे जाना है, ऑब्जेक्ट और एक्सपेंड और ओके, तो ये एक्सपेंड हो गया है, लेकिन ये अभी भी एक ही शेप है। तो इसको हम अनग्रुप कर लेंगे, राइट क्लिक और अनग्रुप। तो अब अगर हम इसमें से एक भी सर्कल निकालना चाहें तो हम निकाल सकते हैं, जो हमारा मकसद फ़िलहाल नहीं है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पर कुछ टेक्स्ट लिख लेंगे। या तो आप कीबोर्ड पे टी दबा सकते हो या इधर जाके आप क्लिक करोगे तो ये टाइप टूल आ जाएगा। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं केक। इसका कलर चेंज कर लेते हैं ताकि हमें नज़र आए। इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। इसका फ़ॉन्ट चेंज कर लेते हैं। इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और इसको मैं कर लेता हूँ फ्यूचरा बोल्ड, ठीक है। और इसका जो हम कलर है वो कर लेते हैं कुछ pinkish reddish type, shocking pink.
उसके बाद क्या करना है कि इसकी आउटलाइंस बनानी है। किसी भी टेक्स्ट या किसी भी चीज़ की आउटलाइंस बनानी हो तो आप उसको पहले सेलेक्ट करते हो, ठीक है, और उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट और ओ, तो अब इसकी आउटलाइंस बन गई हैं। तो अगर मैं इसको अनग्रुप करूं तो मैं इसके एक एक लेटर को अलग अलग भी कर सकता हूँ, पर फ़िलहाल हम ये नहीं करना चाहते, हम इसको ऐसे ही रखेंगे। तो अब हम इसको अपने सर्कल के ऊपर प्लेस कर लेंगे। अच्छा, आप ये मल्टीपल तरह कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि सर्कल की लाइंस यहाँ से शो हो रही हों तो आप इसको यहाँ पर प्लेस कर लो, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि इधर से शो हो रही हो नीचे से ऊपर, या अगर आप इवन ये एरिया चाहते हो, ठीक है, तो आप उस लिहाज से प्लेस कर सकते हो। मैंने जो थंबनेल में किया हुआ है वो मैंने इस तरह कुछ किया हुआ था, बिल्कुल मैंने जो सर्कल है ये वाला, ये मिड में था ऑलमोस्ट, और यहाँ से रिपल्स लाइन स्टार्ट हो रही हैं। दूसरा काम आपने क्या करना है कि इसको बैकग्राउंड पे भेजना है, बिकॉज जो हम पाथ फाइंडर का ऑप्शन यूज़ करेंगे उसके लिए इसको बैक पर होना ज़रूरी है। इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, अरेंज और सेंड टू बैक। तो अब ये इन लाइंस के पीछे चला गया है। हम इन सबको सेलेक्ट करेंगे, थोड़ा सा मिड में ले आता हूँ, इसको साइड पे कर लेता हूँ। हम इनको सेलेक्ट करेंगे और पाथ फाइंडर में चले जाएंगे। अगर आपको पाथ फाइंडर नज़र नहीं आ रहा तो विंडोज़ और यहाँ पर ही होता है पाथ फाइंडर। तो हम वापस इधर आ जाते हैं और इसमें जो ऑप्शन है आउटलाइन वाला, हम उसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो क्या हुआ कि हमारी जो टेक्स्ट था और ये जो बाकी सारी आउटलाइंस हैं उसके लिहाज से इसके अंदर भी आउटलाइंस बन गई हैं। फिर हम इसको दोबारा सेलेक्ट करेंगे, ये अभी एक सिंगल लेयर बना हुआ है, तो इसके ऊपर राइट क्लिक करके हम अनग्रुप कर लेंगे। तो अब क्या है कि सारी लाइंस अलग-अलग हो गई हैं। फिर क्या करना है कि आप इनमें से सिर्फ एक लाइन को सिलेक्ट करोगे, जैसे कि ये लाइन, ठीक है, और यहाँ पर आपने टॉप पर जाना है सिलेक्ट सिमिलर ऑब्जेक्ट्स। अगर आपको ये बार नज़र नहीं आ रही है, ठीक है, तो विंडोज़ और यहाँ पर कंट्रोल आपने सेलेक्ट करके रखना है, तो आपको ये बार नज़र आना शुरू हो जाएगी। तो हमने इसको सेलेक्ट किया हुआ है, हम यहाँ पर जाएंगे सिलेक्ट सिमिलर ऑब्जेक्ट्स के ऊपर। जब हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये सारे सेलेक्ट हो जाएंगे। हम इसके ऊपर कंट्रोल एक्स दबाएंगे ताकि ये सारे सेलेक्ट हो जाएं। बेसिकली वो कट आउट हो गया है और ये जो सारा एरिया है इसको हम डिलीट कर देंगे। फिर हम क्या करेंगे, कंट्रोल वी दबाएंगे तो वही टेक्स्ट वापस आ गया है, लेकिन अब क्या डिफरेंस है कि जो बाकी सारा एरिया था वो डिलीट हो गया है।
कंट्रोल प्लस करके जूम इन कर लेते हैं। अच्छा, आपको यहाँ पर थोड़ा तो क्या बल्कि बहुत ज़्यादा एरिया ख़राब नज़र आ रहा होगा, जैसे ये लाइन हो गई, ये लाइन हो गई, ठीक है। फॉर सम रीज़न मेरे Illustrator में मसला आ रहा है कि मैं जब भी आउटलाइन यूज़ करता हूँ तो ये मसला आता है, क्या पता आप ये फेस कर ही ना रहे हो। लेकिन जब मैं इसकी स्ट्रोक इंक्रीज़ करूँगा तो ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। अगर जैसे कि ये लाइन है बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैं इसको सेलेक्ट करूँ और मैं सिंपल इसकी स्ट्रोक कर देता हूँ टू पॉइंट्स, तो ठीक हो गई है। तो इस चीज़ से घबराना नहीं, अगर ये थोड़ा सा प्रॉब्लम भी आपको आ जाए, सिंपल आप स्ट्रोक जब इंक्रीज़ करोगे तो वो ठीक हो जाएगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ आपने क्या करना है कि जो अंदर वाली लाइंस हैं, बिकॉज यहाँ पर हमारे पास कुछ बाहर वाली लाइंस हैं और अंदर वाली हैं, तो हम जो अंदर वाली लाइंस हैं उन सब की स्ट्रोक थोड़ी इंक्रीज़ करेंगे ताकि हम उनको बाद में सेपरेट कर सकें। मैं आपको बताता हूँ कैसे। अब जैसे कि ये जो लाइंस हैं ये सारी अंदर वाली हैं, हम इनको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, और इनकी स्ट्रोक कर लेते हैं हम टू पॉइंट्स, ठीक है, बल्कि फ़िलहाल फोर पॉइंट्स कर लेते हैं। अब ये वाली लाइन बाहर वाली है, ठीक है, तो हम इसको नहीं सेलेक्ट करेंगे, हम ये सारी लाइन सेलेक्ट कर सकते हैं फ़िलहाल, और इनको भी चेंज कर लेंगे। अच्छा, ये मैं कैसे कर रहा हूँ, मैं सिंपली सेलेक्ट करता हूँ मल्टीपल लाइंस, उसके बाद मैं कीबोर्ड पर आई दबाता हूँ तो मेरे पास आई ड्रॉपर टूल आ जाता है, और मैं सिंपल उस लाइन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ जिसका मैंने स्टाइल कॉपी करना होता है। Illustrator में ये होता है कि आप आई ड्रॉपर से जब किसी भी चीज़ को कॉपी करते हो तो उसका सिर्फ कलर कॉपी नहीं होता है, उसकी स्ट्रोक और बाकी सारी चीज़ें भी कॉपी हो जाती हैं। उनको हम सेलेक्ट कर लेंगे अब, और ये लास्ट लाइन है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर जो ये एरियाज़ हैं, सॉरी ये वाले एरियाज़ जो आपको ख़राब लग रहे हैं, जो बेसिकली एक्स्ट्रा लाइंस हैं, इनकी फ़िक्र ना करो, हम इनको भी ठीक कर लेंगे। इधर हम आ जाते हैं, ठीक है, ये जो लाइंस हैं इनके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। अब ये मुझे लाइन नज़र नहीं आई थी, इसके ऊपर भी अप्लाई हो गया है, पर कोई मसला नहीं, मैं सिंपल इसको ड्रैग करके नीचे लेके आ सकता हूँ। ठीक हो गया, तो ये भी डिलीट हो गई। इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस एरिया को, और सिमिलरली आई दबा के यहाँ से कॉपी कर लेना है। ये सारा एरिया कर लेते हैं। थोड़ा सा टाइम लगता है पर इतना मुश्किल नहीं है। ठीक हो गया, इसको भी कर लेते हैं। तो ये वाला पार्ट मैं थोड़ा स्पीड अप कर देता हूँ ताकि आपको मेरे साथ इतना ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े।
अच्छा तो आप देख सकते हो कि जितनी भी सर्कुलर लाइंस थी मैंने उनके ऊपर स्ट्रोक अप्लाई कर दिया है। तो अब क्या है कि यहाँ पर जो एक्स्ट्रा लाइंस हैं, ठीक है, जिनकी हमें ज़रूरत नहीं है, उनको कैसे रिमूव किया जाए, जैसे हमने पहले किया था। सिंपली मैं इस एक लाइन को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है, मैं यहाँ पर टॉप पर जाऊँगा, सिलेक्ट सिमिलर ऑब्जेक्ट्स, उसने सारे सिमिलर लाइन सेलेक्ट कर ली हैं और मैं सिंपली डिलीट दबा दूँगा, तो ये सारी रिमूव हो गई हैं। सिंपल। इसकी हम थोड़ी सी स्ट्रोक इंक्रीज़ कर देते हैं, आई गेस फाइव पॉइंट्स, थोड़ा सा इसको बड़ा भी कर लेते हैं। एक और चीज़ भी, जब आप टेक्स्ट को बड़ा करते हो, ठीक है, तो आपकी स्ट्रोक भी उस लिहाज से हो जाती है। तो अब देखो जो पहले स्ट्रोक ज़्यादा लग रही थी अब वो कम लग रही है, तो हम इसको दोबारा सेट करके स्ट्रोक थोड़ी ज़्यादा कर लेते हैं। एट पॉइंट्स मेरे ख्याल से टेन ज़्यादा हो रहा है, एट पॉइंट्स ठीक है। अगर आप चाहो तो यहाँ पर भी छोड़ सकते हो, या अगर आप कलर चेंज करना चाहो तो सिंपली सेलेक्ट किया कलर, ठीक है, जैसे ग्रीन कर लेते हैं, ठीक है, तो आप ये भी अच्छा लग रहा है वैसे, तो आप इसका कलर चेंज कर सकते हो। लेकिन एक थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीज़ है, अगर आपने थंबनेल में देखा होगा तो यहाँ मल्टीपल लाइंस नज़र आ रही थी, ठीक है, मतलब डिफरेंट कलर्स की लाइंस थी, और वो मैंने फिर कैसे बनाया था मैं आपको वो दिखाता हूँ। तो आपने पहले क्या करना है कि स्वॉचेस के पैनल में जाना है, कि विंडोज़ में जाना है, ठीक है, और अगर आप यहाँ बॉटम पर जाओ तो इधर है स्वॉचेस, तो ये स्वॉचेस वाला पैनल आ गया है। इसको फ़िलहाल हम यहाँ रख लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या है कि मैंने यहाँ पर एक स्वॉच ग्रुप बनाया हुआ है इन तीन कलर्स का। अगर आपको नहीं पता कैसे बनाते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। लेट्स जस्ट से मेरे पास ये कलर है ग्रीन, ठीक है, और मैं इसको अपने स्वॉच में ऐड करना चाहता हूँ। सिंपली मैंने इसको एक बार सेलेक्ट कर लिया ना, अब मैं यहाँ पर जाऊँगा, ठीक है, स्वॉचेस में जो ये बर्गर आइकन है इस पर क्लिक करूँगा और न्यू स्वॉच और ओके। तो क्या है कि ये यहाँ पर रिसेंट में ऐड हो गया है, तो इसको मैं इधर नीचे लेके आ सकता हूँ, सिंपल। फ़िलहाल मैं इसको डिलीट कर दूँगा। और अगर आपने ग्रुप बनाना हो पूरा, आप यहाँ पर क्लिक करोगे और न्यू कलर ग्रुप, तो ये पूरा ग्रुप बन जाएगा इस तरह, और उसके अंदर आप फिर स्वॉचेज ऐड कर सकते हो। तो मैं क्या करूँगा कि अपना जो टेक्स्ट है उसको सेलेक्ट करूँगा सारे को, ठीक है, टेक्स्ट तो नहीं, फ़िलहाल ये लाइंस बन गई हुई हैं। उसके बाद मैं क्या करूँगा कि इन तीनों को सेलेक्ट करूँगा। वो कैसे करना है कि मैं एक के ऊपर क्लिक करूँगा, कलर चेंज हो गया, फिक्र नहीं करनी, और मैं शिफ्ट दबा के लास्ट वाले के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये तीनों सेलेक्ट हो गए हैं। फिर मैं जाऊँगा फाइल, स्क्रिप्ट्स और अदर स्क्रिप्ट्स। तो क्या है कि मैंने एक Script है जो ऑलरेडी सेव करके रखी हुई है डेस्कटॉप पर, ठीक है। मैं आपको इसका लिंक भी दे दूंगा, आप ये भी डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं इसके ऊपर डबल क्लिक कर लूँगा। अब ये Script क्या करती है कि आपको मल्टीपल ऑप्शंस देती है रैंडम कलर्स अप्लाई करने की। इसका नाम ही रैंडमस है। तो अगर मैं यहाँ पर स्ट्रोक स्वॉचेस पे क्लिक करूँगा, क्योंकि मैंने ये तीनों कलर सेलेक्ट किए हुए हैं, जब मैं क्लिक करूँगा स्ट्रोक स्वॉचेस तो आप देख सकते हो कि वो तीनों कलर्स रैंडमली अप्लाई हो गए हैं। ओके कर दूँगा, ठीक है, इसको क्लोज़ कर देते हैं और आप देख सकते हो कि कितना मज़े का लग रहा है कि ये बिल्कुल रैंडम कलर्स हैं, वही तीनों कलर्स उसने रैंडमली अप्लाई कर दिए हैं। तो जो रैंडम Script है, Illustrator में बहुत सारी स्क्रिप्ट्स भी होती हैं, तो वो जो Script है उसका भी आपको मैं लिंक दे दूंगा, क्योंकि अगर आप चाहो तो ये मैनुअली भी कर सकते हो, लेकिन इतना टाइम किसके पास है यार। तो इस तरह आप easily circle line text effect बना सकते हो Illustrator में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कोई रिक्वेस्ट हो या रिकमेंडेशन हो तो कमेंट कर देना, Subscribe बटन पर याद से क्लिक कर देना और मेक श्योर करना कि बेल आइकन में क्लिक कर दो ताकि फ्यूचर में जितनी भी वीडियोस पोस्ट करूँ वो आपको मिलती रहें।